हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं उपेंद्र कुमार पांडे। आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गाइस, मैं जैसा कि आप लोग को Theory of Machine के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में बात करने वाले हैं, जो एग्जाम के बेस पे काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आशा है कि आप लोग को odd sem में Theory of Machine के पेपर में आप लोग को कई सारे क्वेश्चन देखने को मिल सकता है इससे रिलेटेड क्वेश्चन के बारे में। तो चलिए चलिए बात करें। जैसा कि आप लोग को Theory of Machine के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानने से पहले मैं एक चीज़ आप लोग को और बताना चाहता हूं। जैसा कि आप लोग को मैंने बताया था कि Machanical 5th semester की आप किसी भी सब्जेक्ट की पीडीएफ लेना चाहते हैं, ठीक है, आप कांटेक्ट कर लीजिए। और जैसा कि आप लोग को मैंने कांटेक्ट नंबर भी बताया था nine seven two one seven eight four seven zero eight, आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर कॉल कर सकते हैं। और कॉल करने के बाद आप लोग को एक गूगल पे नंबर, इसी नंबर पर गूगल पे और पेटीएम चलता है, आप पेमेंट कर दीजिए। जैसा कि आप लोग को मैंने बताया था कि अगर आप सारे सब्जेक्ट का लेते हैं तो वहीं पे आप लोग को एक सब्जेक्ट का पीडीएफ पेमेंट करना पड़ेगा आपको थर्टी फाइव रुपीज़, और आप एक सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट लेते हैं तो आपको पेमेंट करना पड़ेगा थर्टी नाइन रुपीज़। ठीक है, आप पेमेंट कर दीजिए और स्क्रीनशॉट सेंड कर दीजिए, आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। चलिए बात करें आप लोग को मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में Theory of Machine के। तो जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, theory of machine important question exam 2023। ठीक है, अब देखेंगे यहाँ पे आप लोग को Theory of Machine के पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या पूछा जाता है। तो यहाँ पे आप लोग को सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है युगल किसे बोलते हैं। ठीक है, युगल किसे बोलते हैं, जिसे क्या होता है, यहाँ पे क्वेश्चन क्या होता है, शुद्ध गति युगल से आप क्या समझते हैं, इनकी वर्गीकरण की विभिन्न विधियां बताइए। ठीक है, मतलब युगल क्या होता है, शुद्ध गति युगल क्या होता है, ये कितने प्रकार के होते हैं, इनके बारे में आप लोग को संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, मतलब आपको याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, मशीन तथा यंत्र विन्यास में क्या अंतर होता है। यहाँ पे इसका कहने का मतलब है कि आपको छोटे लेवल पर सारे क्वेश्चन पूछने इस सेमेस्टर में आने वाले हैं। हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आप छोटे क्वेश्चनों को पढ़ाई कीजिए, बड़े लॉन्ग क्वेश्चन को पढ़ाई करने की बिल्कुल कोशिश मत करिए। अगली बार आप खुद ही ना खुद देखे थे लॉन्ग क्वेश्चन किसी एक कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। आप जो क्वेश्चन पढ़े थे, मतलब कहने का मतलब है कभी आप सोचे नहीं थे कि आपका ये क्वेश्चन आने वाला है, वही एग्जाम में आ गया था और आप उसे छोड़ दिए थे। ठीक है, जिससे आप अच्छे से मार्क्स नहीं प्राप्त कर सके। आप लोग को मैं एक चीज़ और नोटिस करना चाहता हूँ कि आप छोटे लेवल का अगर आप तैयार करते हैं या फिर बड़े लेवल को तैयार करते हैं तो आप दोनों क्वेश्चन को लेवल समझ सकते हैं और आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा परफॉर्मेंस भी कर सकते हैं।
इससे रिलेटेड आप लोग को छोटे क्वेश्चन बड़े क्वेश्चन दोनों में लेकर आया हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप लोग को जैसा कि मैंने बताया दूसरा क्वेश्चन क्या है, मशीन तथा यंत्र विन्यास में क्या अंतर होता है, इनके बारे में आप लोग को पूर्ण रूप से याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, फोर बार मैकेनिज्म क्या होता है, संक्षिप्त वर्णन कीजिए। काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हर बार रिपीट होने वाला है। फोर बार मैकेनिज्म क्या होता है, इसे हम बोलते हैं चार क्षण यंत्र विन्यास जिसे बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, पश्चाग्र इंजन के अंगों का विस्थापन वेग तथा त्वरण आरेख की विश्लेषणात्मक विधि बताइए। जो पश्चाग्र इंजन होता है, आप लोग को मैंने विस्थापन और त्वरण इंजन के बारे में भी बताया था, ठीक है। आपका कुछ इस प्रकार से फिगर होता है, यहाँ पे कुछ इस प्रकार से स्टार्टिंग पॉइंट होती है, ठीक है। अब आप लोग को तो कुछ दो प्रकार के टाइप के यहाँ पे आप लोग को त्वरण आ जाता है और वेग ज्ञात करने के लिए भी कुछ ऐसा प्रोसेस मैंने बताया था, ठीक है। आप जाके वहाँ पर वीडियो देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जहाँ पे तात्क्षणिक घूर्णन केंद्र को परिभाषित कीजिए तथा गुणों का उल्लेख कीजिए। तात्क्षणिक घूर्णन केंद्र क्या होता है, इनके बारे में आपको याद करना है और इसके प्रॉपर्टीज मतलब गुण कौन-कौन से होते हैं, इनके बारे में आप लोग को याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, स्थैतिक तथा गतिक बल विश्लेषण को समझाइए। स्थैतिक तथा गतिक बल विश्लेषण काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट और इनके बीच में अंतर लिखने के लिए आता है, हंड्रेड परसेंट श्योर है। गतिक बल और स्थैतिक बल के बीच में अंतर क्या होता है, इनका डेफिनेशन भी आ सकता है, कहने का मतलब है टिप्पणी लिखने के लिए। तो आप लोग यहाँ पे ये भी क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, इंजन के संदर्भ में निम्नलिखित पर संक्षिप्त वर्णन की टिप्पणी लिखिए। कौन कौन से जड़त्व बल क्या होता है, इनके बारे में आप लोग को याद कर लेना है। नेक्स्ट घुमाव घूर्ण आरेख क्या होता है, इनके बारे में। नेक्स्ट ऊर्जा का उतार चढ़ाव क्या होता है, जैसे इंजन क्या होता है, ठीक है, जिनके माध्यम से क्या होता है फ्लाई व्हील लगाया जाता है, तो जो ऊर्जा का उतार चढ़ाव होता है वो हमारे क्या होता है, एक समान रूप से ट्रांसफर होता रहता है, ठीक है। तो वो क्या होता है ऊर्जा का उतार चढ़ाव, इनके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, गतिपाल पहिया क्या होता है, इनके बारे में आप लोग को थोड़ा थोड़ा विस्तार कर लेना, मतलब याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए पे आठवां वाले क्वेश्चन में, तो क्रैंक प्रयास आरेख क्या होता है, इसके संक्षिप्त वर्णन कीजिए, उसके उपयोग कौन कौन से होते हैं। कहने का मतलब है जो क्रैंक प्रयास आरेख क्या होता है, इनके बारे में आप लोग को याद करना है, इसका यूजेस कहाँ होता है इनके बारे में। और वहीं पे अगर आप ये क्वेश्चन नहीं सॉल्व करना चाहते हैं न, मगर आपको याद तो करना पड़ेगा सारे टॉपिक, ठीक है, तो आप ये भी टॉपिक याद करिएगा। और वहीं पे आप लोग को दूसरा टॉपिक आता है सिंगल स्ट्रोक सिलेंडर इंजन और टू स्ट्रोक इंजन और मल्टी सिलेंडर इंजन के बारे में आप लोग को तीनों टॉपिक के बारे में आपको याद करना है, सिंगल, टू स्ट्रोक और मल्टी इंजन, ठीक है। तीनों टॉपिक के बारे में आप लोग को फिगर सहित आप लोग को याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, गतिपाल पहिया तथा गवर्नर में अंतर क्या होता है, आप लोग को इस सिलेबस में के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो आपका गवर्नर नहीं है, फिर भी आप गवर्नर के बारे में थोड़ा बहुत याद करे रहेंगे, मतलब पढ़े रहेंगे। और I hope कि आप लोग को लेक्चर्स में भी मैंने गवर्नर के बारे में थोड़ा थोड़ा डिफिनेशन दिया था और आप लोग को समझाया भी था। और वहीं पे आप लोग को पीडीएफ के बारे में, पीडीएफ भी जो थी उसमें भी गवर्नर के बारे में आप लोग को पूर्ण रूप से बताया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, वहीं पे निम्नलिखित निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी के लिए आ सकता है, कौन कौन सा आता है, सुग्राहिता आ सकता है और स्थिरता आता है। सुग्राहिता और स्थिरता काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और संक्षिप्त टिप्पणी के लिए भी आता है, ठीक है। पांच नंबर का क्वेश्चन बनता है, ढाई ढाई नंबर का आपका क्वेश्चन लिखना सॉल्व करना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, एक संतुलन मशीन से आप क्या समझते हैं, एक संतुलन मशीन से आप क्या समझते हैं, किसी एक प्रकार की स्थैतिक संतुलन मशीन का वर्णन कीजिए। स्थैतिक संतुलन मतलब स्थैतिक मशीन क्या होती है, संतुलन जिसे बोलते हैं, इनके बारे में आप लोग को बताना है। और किसी एक के बारे में आप लोग को कितने प्रकार के होते हैं उनमें से किसी एक के बारे में आप लोग को वर्णन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, आप लोग को फॉलोअर क्या होता है, फॉलोअर का संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए और इसका कहने का मतलब है मेन डायग्राम, जो मेन डायग्राम होता है उनको भी समझाना होता है फॉलोअर, ठीक है। तो आप लोग को फॉलोअर कैम और फॉलोअर का दोनों फिगर काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो जरूर याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, क्रैंक तथा फॉलोअर के पदों को समझाइए, उसके जो टॉपिक होते हैं, मेन मेन एलिमेंट्स जो होते हैं, इनके बारे में आप लोग को बताना है। नेक्स्ट बात, बात किया जाए, गियर का मूल सिद्धांत, जो गियर ट्रेन होता है, गियर माला होता है, गियर का मूल सिद्धांत क्या होता है, मतलब ये न्यूमेरिकल डेरिवेशन में आ जाता है, ठीक है। आप ये भी क्वेश्चन याद कर लीजिएगा, मतलब सॉल्व कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, ऑटोमोबाइल में विभेदी गियर, डिफरेंशियल गियर जिसे बोलते हैं, विभेदी गियर के बारे में आप क्या समझते हैं, इसका ऑटोमोबाइल में यूजेस क्या होता है, कहाँ यूजेस किया जाता है, इनके बारे में काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, गियर ट्रेन क्या होता है, गियर ट्रेन काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और हर बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। गियर ट्रेन कितने प्रकार के होते हैं, इनके बारे में, गियर क्या होता है, गियर कितने प्रकार के होते हैं, इसका यूज कहाँ होता है, गियर ट्रेन क्या होता है, गियर ट्रेन को गियर माला के नाम से जानते हैं, इनके बारे में आप लोगों को पूर्ण रूप से याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, कंपन काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और हंड्रेड परसेंट श्योर है आप लोग को एग्जाम के बेस पे काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट और हंड्रेड परसेंट गारंटी में बोल सकता हूँ। कंपन क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं, वर्गीकरण कीजिए। इससे घुमाकर क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, मगर कंपन से रिलेटेड आप लोग को एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। यह कितने प्रकार के होते हैं, किसी एक के बारे में वर्णन करना है या फिर कंपन क्या होता है वर्गीकरण कीजिए, आप पूर्ण रूप से फिगर सहित आप लोग को वर्णन करना है।
देखिए, आप फिगर अगर आप क्वेश्चन किसी क्वेश्चन में बनाते हैं, मतलब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो उसमें आप फिगर बताते हैं, तो इससे जो एग्जामिनर होता है उसके दिमाग में बैठ जाता है कि हाँ बच्चे को कुछ ना कुछ नॉलेज है। जिससे क्या होता है, अगर आप दो नंबर देना चाहते हैं, एग्जामिनर दो नंबर देना चाहता है, तो वहाँ पे आप लोग को फिगर का भी एक नंबर या आधे नंबर दे देता है। तो इससे काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट बनता है कि आप फिगर जरूर बना के आइएगा। तो I hope guys यहाँ पे आप लोग को Theory of Machine के आशा करता हूँ कि आप लोग को बीस प्लस क्वेश्चन, बीस प्लस क्वेश्चन आप लोग को मैंने बताया। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।